मैं Kumar Utpal, Limca book of world record holder, तीस पुस्तकों के लेखक। आज मैं शुरू करने जा रहा हूं एक महान पुरुष जिन्होंने लाखों व्यक्ति और लाखों बच्चे को जीवन दान दिया, और वह जीवन दान देने वाले वह व्यक्ति हैं Dr. Dilip Mahalanabis, जो पायनियर हैं ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन के, ORS थेरेपी के। आप आप लोग ORS का नाम सुने होंगे और ORS को प्रचलित और प्रसारित करने वाले वह व्यक्ति हैं जिनके बारे में आज हम बतलाने जा रहे हैं, वह है डॉक्टर महालनोबिस हैं और यह father of oral rehydration solution कहे जाते हैं। यह बहुत प्रसिद्ध बच्चों के डॉक्टर हैं, पेडिस्ट्रियन हैं और यह जो है कल आपको बता रहे हैं कि यह ORS सॉल्यूशन को इन्होंने बना करके बहुत सारे बच्चों को और बूढ़ों को या युवा को भी बचाने का बहुत बड़ा प्रयास इन्हें किया, सफलता भी प्राप्त किया। इसको हम लोग आप देख रहे हैं यहाँ पर जो ORS है, आप ORS आप नाम तो सुने होंगे, लेकिन ORS के बनाने वाले व्यक्ति के बारे में आप नहीं जानते हैं। मैं उन्हीं के बारे में आज बतलाने जा रहा हूं। और यह ORS सॉल्यूशन है, यह आप चित्र देख रहे हैं, यही आपको महालनोबिस हैं, यह आपको दिखाई पड़ रहे हैं, यह आपको दिखाई पड़ रहे हैं महालनोबिस। तो इनको आप ध्यान रखेंगे, इनको भूलेंगे नहीं। ORS सॉल्यूशन को हम लोग ए सॉल्यूशन ऑफ सर्वाइवल कहते हैं। यह भी बड़े परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, इसको आप लोग ध्यान रखेंगे। ये सॉल्यूशन ऑफ सर्वाइवल मीन्स एक जान बचाने का यह जो है सॉल्यूशन है, यह जान बचाने का यह सॉल्यूशन है, इसको ध्यान में रखेंगे। मैं आपको यहाँ पर जो बतलाने जा रहा हूँ एकदम आप लोगों को विशेष रूप से ध्यान रखना है, और यह ध्यान इसलिए रखना है कि यह परीक्षाओं में पूछे जाते हैं सॉल्यूशन फॉर सर्वाइवल। इसमें क्या-क्या मिले होते हैं आपको, तो उसमें पानी मिले रहते हैं, वाटर मिले रहते हैं, ग्लूकोज मिले रहते हैं, साल्ट मिले रहते हैं। और यह जो है डिहाइड्रेशन को, जो कॉलरा के समय आपको बहुत ज़्यादा शरीर से पानी निकल जाता है और वह जो कॉलरा के समय पेट झड़ी हो जाता है, जिसके चलते बहुत पानी निकल जाता है, इसमें बच्चे का डेथ हो जाता है, उसको यह प्रिवेंट करने का सबसे बड़ा और महत्वपूर्ण इनका योगदान है और वह योगदान देने वाले महालनोबिस हैं जो ORS के रूप में शुरुआत किए थे। या जो है आपको इंट्रावेनस रिहाइड्रेशन, जो हम पानी चढ़ाते हैं, पानी चढ़ाने में तकनीशियन की ज़रूरत होती है, उसमें इक्विपमेंट्स की ज़रूरत होती है, उसमें वॉचफुल रहना पड़ता है। तो ये सब आपको खास करके जब कोलेरा का आउटब्रेक होता है, बहुत ज़्यादा कोलेरा फैल जाता है, महामारी के रूप धारण कर लेता है, तो हमारे यहाँ टेक्नीशियन का पैथो पैथोलॉजिकल और जो लोग हैं और डॉक्टर हैं उनकी कमी है, इसलिए यह अल्टरनेटिव है और वह है इंट्रावेनस रिहाइड्रेशन थेरेपी का। जो पानी चढ़ाने का है वह पानी नहीं चढ़ा करके हम लोग इसको डायरेक्ट ORS के रूप में ले सकते हैं। इंट्रावेनस थेरेपी का यह बेस्ट अल्टरनेटिव है, सस्ता अल्टरनेटिव है, यह घर में भी बनाया जा सकता है। इसका सफल प्रयोग इन्होंने आ, कई बार किया है जो काफ़ी महत्वपूर्ण रहा है। आ, इसको हम लोग कहते हैं O R T O R T therapy के रूप में यह जाना जाता है। इसको ध्यान में रखेंगे क्योंकि ओ आर टी क्या है यह पूछे जाते हैं और इसे अभी तक 60 मिलियन पर्सन को बचाया जा चुका है। मैं आपको बता रहा हूँ इससे आपका क्या होता है कि इन आ, वाटर का एब्जॉर्प्शन बॉडी के द्वारा बहुत ज़्यादा होता है, यही सबसे बड़ी बात है क्योंकि वाटर की कमी हो जाती है और इस ORS से वाटर एब्जॉर्प्शन की जो इंक्रीज कर देता है, यही सबसे बड़ी करामाती इसका असर है। और यह आपको बता देते हैं कि यह depletion in more than ten percent of the body fluid या और या दस प्रतिशत जो कमी है, डिप्लीशन है, उसको यह पूरा करता है। जो एक्यूट किडनी फेल्योर हो सकता है उसको बचाव करता है। मैं आपको बता रहे हैं इनके ORS के प्रभाव के कारण जुलाई 29 में ORS डे मनाया जाता है। यह जो है इंडियन एकेडमी ऑफ पेडियाट्रिशियन जो 2001 में आपको बच्चों को डायरिया डेथ को रोकने के लिए यह मनाया जाता है, लोगों को सिखाया जाता है, लोगों तक प्रचारित किया जाता है, प्रसारित किया जाता है 29 जुलाई को। यह ध्यान रखेंगे, यह पूछे जाते हैं।
डब्ल्यू एच ओ जो है या आपको अभी रिकमेंड करती है किसके कॉम्बिनेशन से, तो सोडियम क्लोराइड है, एनहाइड्रस ग्लूकोज है, पोटेशियम क्लोराइड है एंड ट्राइसोडियम साइट्रेट आपको डिहाइड्रेट है, जो यह ओरल फार्मूला में यह सब डाला जाता है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं O R S A solution of survival मैंने आपको दिखा रहे हैं, जिसमें एक हाफ चम्मच हाफ चम्मच जो है साल्ट रहेगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं शुगर छः चम्मच शुगर होगा। दोनों को पानी में एक लीटर पानी में मिला करके हम देंगे तो वाटर एब्जॉर्प्शन जो बॉडी में होगा वह ज़्यादा होगा और आपका किडनी फेलियर का प्रॉब्लम नहीं रहेगा। यह सबसे बड़ा इसका उपाय है। दूसरा है अल्टरनेटिव के रूप में भी इंट्रावेनस रिहाइड्रेशन थेरेपी जो है वह तकनीकी ज़रूरत है, उसमें पैसे की भी ज़्यादा ज़रूरत है और गाइडलाइन की भी डॉक्टर की ज़रूरत है। इसमें ऐसा कुछ नहीं है, बहुत ही इजी है। आइए मैं आपको बता रहा हूँ, फर्स्ट टाइम 1969 में ORS को अप्रूव्ड किया गया डब्ल्यू एच ए यूएन यूनिसेफ के द्वारा। यह जो है आपको मैंने बताया है, डिहाइड्रेशन को वर्ल्ड वाइड रोकने के लिए यह शुरुआत किया गया था। हु और यूनिसेफ जो आपको रिड्यूस ऑस्मोलैरिटी सॉल्यूशन खास करके बच्चों को और increase safety and efficacy and subsequently reduce the stool output, जो लैट्रिन बराबर जो हो रहे हैं उसको यह रोकने का काम करता है। तो यह ध्यान रखिएगा, रिड्यूस्ड ऑस्मोलैरिटी ORS में कौन है, सोडियम क्लोराइड है 2.6 ग्राम पर लीटर है, ग्लूकोज और एनहाइड्रस जो है 13.5 है, पोटेशियम क्लोराइड है 1.5 है, ट्राइसोडियम साइट्रेट डिहाइड्रेट है 2.9। टोटल मिलके आपको टोटल जो है इसको आप देखेंगे ट्वेंटी दशमलव फाइव है। रिड्यूस ऑस्मोलैरिटी ORS और एम मॉल पर लीटर में हम कहते हैं सोडियम 75 है, क्लोराइड 65 है, ग्लूकोज एनहाइड्रस 75 है, पोटेशियम 20 है, ठीक है ना। सब मिलाकर के टोटल ऑस्मोलैरिटी है 245। या नया जो फार्मूला आया है इसको हमने आपके सामने रखने की कोशिश किया। यह जो है father of oral rehydration solution ORS, और यह महालनोबिस जो थे बहुत बड़े बच्चे के डॉक्टर थे। इनका जन्म जो है थोड़ा सा हम इनके व्यक्तित्व पर भी चर्चा कर देते हैं, कृतित्व की चर्चा तो किए ही हैं। आ, मैं आपको बता रहा हूँ 12 नवंबर 1934 में किशोरगंज जो अनडिवाइडेड बंगाल था वहाँ पर इनका जन्म हुआ है। यह कोलकाता एंड लंदन दोनों जगह पढ़े हैं। Johns Hopkins University International Centre for Medical Research and Training in Calcutta में 1960 में इन्होंने किया और उसके बाद Oral Rehydration Therapy को इन्होंने आगे बढ़ाया है। किनके साथ? तो doctor David R Nalin and Richard A Cass के साथ इन्होंने आगे बढ़ाया है। इन्हों इनका जो अब हम बतला रहे हैं, इन्होंने जो काम किया है, यह कृतित्व है, इनका कहाँ कहाँ काम किया है मैं उस पर भी चर्चा कर रहा हूँ। या refugee camp work in Bangladesh, जब 1971 में आपको बांग्लादेश का जिससे उद्भव हुआ है, लड़ाई हो गई थी, भारत पाकिस्तान वर्सेस लड़ाई थी, उसमें बांग्लादेश का नवनिर्माण हुआ था, उसी के दरमियान आपको यह घटनाक्रम है। 1971 में बांग्लादेश लिबरेशन वार, बांग्लादेश की उत्पत्ति हुई थी, उद्भव हुआ था पाकिस्तान से अलग, पूर्वी जो बंगाल कहलाता है और बांग्लादेश कहलाता है। तो बांग्लादेश की वार जो है 1971 में, उसमें बहुत सारे लोगों को डायरिया हो गया और यह जो आपको वहाँ पर इनको भेजा गया और वह जा कर के वहाँ कैंप में काम किए और यहाँ पर उन्होंने ऐसा अच्छा काम किया कि आप एक चित्र में देख रहे हैं, महिलाएँ अपने बच्चों को पिला रही हैं और यह ORS का घोल पिला रही हैं और इससे काफ़ी लोगों को जान बचाया जा सका। और इस ORS को लैंसेट एक रिसर्च जर्नल है और उन्होंने भी इसकी बहुत भूरी भूरी प्रशंसा की थी और उन्होंने कहा, उसने कहा है कि the most important medical discovery of twenty century. मैं बार बार कह रहा हूँ कि लैंसेट जो है, यह लैंसेट जो है सो आपका एक जर्नल है जो आपको बच्चे से संबंधित, आपका Oral Rehydration से संबंधित, पब्लिक हेल्थ से संबंधित यह आपका जर्नल है। उसमें इनो इसमें लिखा गया कि most important medical discovery of twenty century. The Lancet is an independent international medical journal founded in 1823 by Thomas Walkley. मैं आपको बता रहा हूं कि यह इंडिपेंडेंट इंटरनेशनल मेडिकल जर्नल है जो 1823 में 1823 में थॉमस वैकले के द्वारा यह स्थापित किया गया था। मैं एक बात और आपको चर्चा कर दे रहा हूं कि यह जो आपका डॉक्टर महान महालनविस जो हैं उनसे पहले भी नॉर्बर्ट आपको नॉर्बर्ट साहब जो हैं, जो आपको इन्होंने ऑस्ट्रेलियन बॉर्न है, अमेरिकन पब्लिक हेल्थ फिजिशियन है, इन्होंने इसका इन्वेंटर किया था, इन्वेंट किया था ORT का, और यह जो है जो फ्लूइड लॉस से प्रॉब्लम में आ गए थे, कोलरा में खास करके डायरिया जिसको भी कहा जाता है। तो मैं आपको बता रहा हूँ, लेकिन भारत में और जिस तूफानी वेग से बांग्लादेश और अन्य जगहों पर हुआ, यहाँ पर संसाधन की उस समय अत्यंत कमी थी, उसमें इन्होंने अपने परिवेश के अनुसार यह डेवलप किया। इसके लिए इनको father of oral rehydration solution कहा जाता है ये इनको। मैं आपको बता रहा हूँ इनके जो काम है उस काम के बारे में भी बता रहा हूँ। Work in cholera control for WHO in Afghanistan, ये आपको W H O, W H O के जो कॉलरा कंट्रोल प्रोग्राम में भी अफगानिस्तान गए, इजिप्ट गए, यमन गए और 1975 से लेके 1979 तक वहाँ पर इन्होंने बहुत बेहतर परफॉर्मेंस किया और डब्ल्यू एच ओ के साथ की टीम के साथ इन्होंने काम किया अफगानिस्तान, इजिप्ट और यमन में। इसके बाद इन्होंने मेडिकल ऑफिसर के रूप में डायरियल डिजीज कंट्रोल प्रोग्राम आपको डब्ल्यू एच ओ के मेडिकल ऑफिसर के रूप में काम किया। 1980 से लेके 1990 तक या मेडिकल ऑफिसर के रूप में यह रहे हैं डब्ल्यू एच ओ के, और उन्होंने काफ़ी बढ़िया काम किया है। इसके चलते इनको वर्ल्ड वाइड रिकॉग्निशन मिलना शुरू हो गया। 1994 में यह आपको इनको इलेक्टेड भी किया गया foreign member of Royal Swedish Academy of Science. ये बहुत बड़ी चीज़ है कि यहाँ तक ये पहुँच गए। मैं आपको बता रहा हूँ इनको अवार्ड मिला है पॉलिन प्राइज। पॉलिन प्राइज जो होता है वह आपको पेडिस्ट पेडिट्रिक्स में, बच्चों के डॉक्टरी फील्ड में यह नोबेल प्राइज कहा जाता है। तो यह जो है पॉलिन प्राइज इनको 2002 में मिला है और यह जो है यह फर्स्ट पॉलिन प्राइज इनको मिला था। और इनके साथ जो है आपको डॉक्टर नैथनियल एफ पायर्स जो को भी मिला, इनको पॉलिन प्राइज जो कोलंबिया यूनिवर्सिटी के द्वारा दी जाती है, जो विशेष योगदान जो होता है बच्चे के हेल्थ से संबंधित आपको उसके लिए इनको दिया जाता है। तो उसमें इन्होंने इनको प्राप्त हुआ पॉलिन प्राइज, जो वर्ल्ड रिकॉग्निशन है, नोबेल प्राइज के यह इक्विवेलेंट माना जाता है बच्चों के क्षेत्रों में, बच्चों के बचाव के क्षेत्रों में, यह इसको ध्यान रखिएगा। मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पर आप देख रहे हैं, यहीं पर यह डॉक्टर साहब हैं, महालनोबिस हैं, यहाँ पर आप देख रहे हैं अन्य लोग हैं जो 2002 में पॉलिन प्राइज जीते थे, उन, उनका नाम हम बता दे रहे हैं। पायर्स हैं, डेविड, बाएं से हम लेफ्ट इधर से हम बाएं से शुरू करें, या पायर्स हैं, नलिन हैं, आपको नॉर नॉर्बर्ट हैं, उसके बाद रूडी साहब हैं, उसके बाद महालनोबिस है, ये रूडी साहब हैं, ठीक है ना, ये महालनोबिस है। तो यह जो है आपको बता देते हैं कि यह बहुत बड़ी उपलब्धि है पॉलिन प्राइज। मैं और इनके जो प्राइज हैं उसके बारे में बता रहा हूँ। प्रिंस महिडोल प्राइज, यह बहुत बड़ा प्राइज है जो 2006 में इनको मिला था, 206 में इनको मिला था। और इन, इनके साथ जो है अमेरिका के कुछ अन्य डॉक्टर हैं, स्टैनले सूल्ज हैं, रिकार्ड एलन कैस हैं, डेविड आर नलिन है। प्रिंस महिडोल प्राइज मिला है इनको, तीन अमेरिकन डॉक्टर के साथ इनको मिला है। और यह जो मैं आपको बता रहा हूँ कि यह अवार्ड जो है आपका प्रिंस महिडोल अवार्ड फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है। और यह जो है थाई रॉयल फैमिली का यह आपका प्राइज है, 1992 में एस्टेब्लिश किया गया। लेकिन मैं यह, यह आपको देख रहे हैं प्रिंस महिडोल अवार्ड फाउंडेशन का यह लोगो है, आप देख रहे हैं, यह बहुत महत्वपूर्ण है। थाई रॉयल फैमिली के द्वारा 1992 में एस्टेब्लिश किया गया है। इनका डेथ जो है एक बहुत बड़ी दुखद हम सब के लिए है कि इनका डेथ जो है 16 अक्टूबर 2022 को इसी साल संडे को दिन इनका डेथ हो गया। कलकत्ता के एक प्राइवेट हॉस्पिटल में यह डेथ कर गया। तो आज मैं इतना ही आपको बतला रहा हूँ। यह ऐसे विभूति को नमन करते हुए जय हिंद जय भारत कह रहा हूँ।